वही रोज़ रोज़ के नाश्ते से हो गए हैं आप परेशान तो आज मैं आप सबके साथ एक नया और अनोखा नाश्ता लेके आई हूँ जो आप बच्चों के टिफ़िन में रख सकते हैं और बच्चों को बहुत पसंद आएगा। हे गाइस, cook amazing में आप सभी का स्वागत है। आज ये डिफरेंट तरीके के सैंडविच की रेसिपी है, बहुत ही डिलीशियस है, बहुत ही हेल्दी है। बातें कम करते हैं, स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए आपको लेनी है सोक किया हुआ मूंग। अगर आपके पास अंकुरित मूंग हो तो बहुत ही अच्छा है, नहीं तो सोक किया हुआ चलेगा। और इसको डालना है ग्राइंडिंग जार में। और इसमें थोड़ा सा फ्लेवरिंग देने के लिए मैंने यहाँ पर जिंजर, गार्लिक और green chilli ली है। आप green chilli totally skip भी कर सकते हैं। तो बस इसको डालने के बाद थोड़ी सी हींग डालेंगे और दो चम्मच जितना curd डालेंगे। Curd डालना अच्छा है इसलिए क्योंकि टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है और बहुत पतली दही नहीं लेनी है, आपको थिक वाली दही लेनी है। और बस दो चम्मच डाल के पानी का यूज़ नहीं करना है और अच्छे से बारीक सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। जितना फाइन हो सके उतना फाइन बना लीजिए। और बस सिंपल सा ये हमारा मूंग दाल का पेस्ट बनकर रेडी हो गया है। इसको हम बाउल में निकालेंगे। एडिशनल इसमें कोई भी वेजीज आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर फ़िलहाल तो कोई वेजीज नहीं डाली हैं। सिंपल से मसाले डालूँगी, नमक डालूँगी सबसे पहले टेस्ट के अकॉर्डिंग, और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और रेड chilli powder डाल के अच्छे से मिक्स कर दूँगी। सिंपल से मसाले हैं, इसमें कोई भी ऐसा चीज़ नहीं है जो आपको मार्केट से लाना पड़ेगा, ghar ke saman se ही बन जाएगा। ये सैंडविच बहुत ही डिलीशियस लगता है। इसमें कोई भी फैट कंटेंट डालना है, मैंने यहाँ पर एक चम्मच जितना घी डाला है, आप ऑयल भी डाल सकते हैं। और इसको डालने के बाद अच्छे से कर देना है मिक्स। मिक्स करके ये बैटर बिल्कुल बनकर रेडी हो गया है। इसको साइड में रखते हैं। अब लेते हैं एक पैन जिसमें हम आलू की stuffing बनाएंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक चम्मच जितना ऑयल डाल के गर्म करेंगे और उसमें डालेंगे पीनट्स। हम इसमें रोस्ट करके पीनट्स को ऐड करने वाले हैं stuffing में। बहुत ही डिलीशियस लगता है। इससे क्या है, कुछ अलग से हमें क्रंची नमकीन या कुछ भी नहीं ऐड करना पड़ेगा। ये पीनट्स अच्छा क्रंच भी देंगे हमारे इस stuffing को। तो हमने यहाँ पर peanut ऐड किया है और peanut को तब तक आपको रोस्ट करना है जब तक ये अच्छे से भुन नहीं जाते हैं। जैसे ही ये अच्छे से भुन जाए इसको निकाल लेना है और सेम पैन में आपको एक चम्मच ऑयल और डालना है। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाए इसमें डालेंगे जीरा और सौंफ। दोनों का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है stuffing में। डालने के बाद जैसे ही ये पक जाए उसके बाद इसमें ऑनियन डालेंगे। एक छोटा वाला ऑनियन लिया था, उसको बारीक चॉप करके आपने डाल दिया है। और ऑनियन को तब तक पकाना है जब तक ये अच्छे से पक नहीं जाता। आपको इसको ब्राउन नहीं करना है, बस इसको पकाना है। जैसे ही ये अच्छे से पकता है इसमें जाएंगे पाउडर मसाले। तो इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और रेड chilli powder आप अपने फ्लेवर के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। यहाँ पर chilli powder मसाले जले ना, इसलिए मैंने एक छोटा चम्मच जितना पानी डालकर इसको मिक्स किया है। पानी तुरंत सूख गया है तो मुझे और डालना पड़ेगा, तो थोड़ा मैंने और डाला है और अच्छे से मिक्स किया है जिससे मसाले अच्छे से भून जाएं। और जैसे ही मसाले अच्छे से भूनते हैं हम इसमें डालते हैं थोड़ी सी हींग। हींग डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और डाइजेशन में भी हेल्प करता है। साथ में green chilli भी मैंने ऐड की है। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप बिल्कुल निकाल दीजिए green chilli को, मत डालिए। और यहाँ पर एक कप भर के मैश किया हुआ पोटैटो लिया था, वो डाल दिया है और थोड़ा सा नमक डाल देते हैं, टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना, क्योंकि हमारे stuffing में भी नमक रहेगा और जो हमने moong दाल का पेस्ट बनाया उसमें भी नमक रहेगा, तो आपको ध्यान से stuffing में नमक ऐड करना है। बस मिक्स करना है अच्छे से। और फाइनली हमें इसमें धनिया और जो हमने पीनट्स भून के रखे थे वो डालकर अच्छे से मिक्स कर देना और stuffing हमारी बिल्कुल रेडी हो जाती है। इसको भी साइड में रखना है। अब हमें लेनी है ब्रेड। तो यहाँ पर मैंने चार ब्रेड ली हैं क्योंकि मुझे दो सैंडविच बनाने हैं। और इसमें पहले जैसे सैंडविच में stuffing भरते हैं उस तरह से आपको फिल कर लेनी है। तो मैं अच्छी एक क्वांटिटी में आलू यहाँ पर लगा रही हूँ और अच्छी क्वांटिटी में आलू पूरे में फैला दूँगी हर कोने पे और इसको ब्रेड से कवर कर दूँगी। ऐसे ही आपको पहले ही से ही इस तरह से सैंडविच बनाकर रख लेने हैं। जब आप मेहमानों को सर्व करें या किसी को दें तब आप फटाफट से इसको असेंबल करके और सेक के दे सकते हैं। तो मैंने सेकने के लिए पैन में घी लगाया है, थोड़ा सा घी जैसे ही गर्म होता है तो ब्रेड के ऊपर मैंने वो जो बनाया था ना moong दाल का पेस्ट, उसको लगा दिया एक साइड पे और फ्लिप करके पैन पे डाला है तवे पे। और उसके बाद जो ऊपर वाली ब्रेड है उस पे भी हम moong दाल का पेस्ट ये लगा रहे हैं। इसी तरह से आपको पेस्ट लगाना है। पहले आप प्लेट पे रख के लगा लीजिए और फिर तवे पे डालने के बाद आप तवे पे लगा लीजिए। दोनों साइड अच्छे से जब लग जाए तो एक साइड जब पक जाए तो आपको इसको उठा के दूसरी साइड के लिए पकने के लिए छोड़ देना है। और प्रेस करते हुए करेंगे तो क्या है, ये दोनों ब्रेड आपस में अच्छे से चिपक जाएगी। आप चाहो तो इसमें अंदर साइड green chilli वाला पेस्ट होता है जो, मतलब जो चटनी होती है वो, या सॉस जो भी आप लगाना चाहें वो अंदर लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे कोई भी चटनी या सॉस का यूज़ नहीं किया है, ऐसे ही अच्छा है। बाद में जब आप परोसेंगे ना तो दे सकते हैं चटनी, सॉस, कोल्ड ड्रिंक, चाय, किसी के साथ भी। तो मैं फिर से आपको दिखा देती हूँ। इस तरह से मैंने प्लेट पे रखा सैंडविच और उसकी एक साइड मैंने इस तरह से moong दाल का पेस्ट जो बनाया है वो लगा दिया है। अभी इसको उठा के और सीधे तवे पे डाल देंगे।
बस लग गया है। अब इसको उठाएँगे और तवे पे डाल देंगे। इससे पहले आप डालें तवे पे सैंडविच को, उससे पहले आपको तवे को अच्छे से ग्रीस कर लेना है, क्योंकि ये निकल, निकलना भी चाहिए आपका प्रॉपरली, तभी सैंडविच अच्छा बनेगा। इसलिए आपको अच्छे से ग्रीस कर लेना है घी से, तेल से, जिससे भी आप सेकना चाहें। और बस फिर डालने के बाद इसमें दूसरी साइड भी आपको इस तरह से फैला देना है। तुरंत सूखने का इंतज़ार नहीं करना कि एक साइड पक जाए फिर डालूँ, वो आप जब तक डालेंगे बैटर तब तक वो दूसरी साइड अच्छे से पकने लगेगा, तो आप फ्लिप कर सकते हैं। एक मिनट दो मिनट इंतज़ार करने के बाद फटाफट आपको डालना है, पलट देना है इसको और किनारों पर थोड़ा थोड़ा घी और डाल देना है, जिससे क्या है निकलने में भी आसानी रहेगी और क्रिस्पी बनेगा ये हमारा सैंडविच। और दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्पी होने तक आपको सेक लेना है और प्लेट में निकालना है। दोनों ही सैंडविच बहुत अच्छे से क्रिस्पी होने तक मैंने सेका है इनको, बहुत अच्छे से सेक गए हैं और बिल्कुल ड्राई हैं। अगर आपको लगे कि यहाँ कहीं भी चिपचिपे हैं तो आप फिर से इसको सेक सकते हैं। अब इसको कट कर लेते हैं और कर लेते हैं इनको सर्व कर, कैसे करना है देख लेते हैं। तो इसको मैंने फोर पीसेस में कट किया है ट्रायंगल शेप में, इस तरह से। आप किसी भी नाइफ़ की हेल्प से भी कट कर सकते हैं, बहुत आसानी से कट हो जाता है। इस तरह से कट किया है और सारे सैंडविच आप इसी तरह से सर्व करेंगे तो छोटा पीस रहेगा तो खाने में आसानी रहेगी। और इसको आप कैसे भी आप अपने हिसाब से इसको सर्व कीजिए। मैं इस तरह आपको दिखा रही हूँ, आपको ये पसंद आए तो इस तरह से भी कर सकते हैं। मैंने इसको थोड़ा सा आगे एक पीछे एक आगे पीछे ऐसे करके सर्व किया है। बहुत ही डिलीशियस से ये हमारे सैंडविच बनकर तैयार हो गए हैं। मैं इसको सर्व कर रही हूँ रेड सॉस जो होती है टोमेटो केचप उसके साथ। बहुत ही डिलीशियस हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक शेयर कीजिए। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।